कुछ लोग इतने घटिया होते हैं और इतने झूठे होते हैं कि वो सरासर सारे काम कर रहे होते हैं, लेकिन मुंह पर झूठ बोलते हैं। प्रूफ भी मिल रहा है, सब चीज़ें मिल रही हैं, इवन लोग जाकर <laughs> बोल रहे हैं, सीख दे रहे हैं, लेकिन मानेगी नहीं, क्योंकि क्या है ना, चालू पे रिएक्शन देती है। भाई मेरा, मैंने उसका नाम चालू रखा हुआ है, तो ये कौन सा बताइए कौन सी गंदी लैंग्वेज हो गई। और मेरे subscriber बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि सितारा यासीन पे मैं video बनाती ही नहीं हूँ, एक मुश्किल से बनाई होगी और उस पर मैं रिव्यू देती नहीं हूँ। अच्छा भाई, एक तरफ तो ये बोला जा रहा है कि मैं उसको जानती नहीं हूँ, और एक तरफ ये भी बताया जा रहा है कि मैं किस पे रिएक्शन देती हूँ, जिस पे मैं रिएक्शन भी नहीं देती उस पे भी मैं रिएक्शन देती हूँ। नहीं समझ में आया ना? चलिए सारा माजरा बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो कुछ झूठे लोग हैं जो बन के घूम रहे हैं, मतलब एक पॉडकास्टर बन के घूम रहे हैं, वट एवर जो भी घूम रहे हैं। देखो, पहले भी मैंने कई दफ़ा कहा, क्योंकि मुझे मैसेजेस आए लेकिन मैंने इग्नोर कर दिया, क्योंकि मैं इस फील्ड में काफ़ी टाइम से वर्क कर रही हूँ और अब से नहीं कर रही। जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि मेरा चालू के साथ कुछ पुराना ही है, तो मुझे पता है ना कि क्या चीज़ें हैं क्या चीज़ें नहीं हैं। तो मैं यहाँ जो वर्क कर रही हूँ, कम से कम मैं तीन साल से वर्क कर रही हूँ, ठीक है। और उसके बाद पॉडकास्ट मैं अब बना रही हूँ, लेकिन वर्क तो मैं पिछले तीन साल से कर रही हूँ। तो क्या चीज़ें हैं, कैसी चीज़ें हैं, वो मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। अभी मैं रिएक्शन दे रही हूँ, रिएक्शन दे रही हूँ तो ये मेरी अपनी ओपिनियन है। मैं किसको कितना पर्सनली जानती हूँ, किसको कितना किस हद तक जानती हूँ, ये मुझसे बेहतर नहीं जानता कोई भी, और मैं उसके बेसिस पे ही अपने रिएक्शन भी देती हूँ। और आपने नोटिस भी किया होगा कि काफ़ी हद तक मेरी बोली हुई चीज़ें जो है ना, वो प्रूफ भी होती हैं, साबित हो जाती है वक्त आने पर, जो मेरे subscriber ने कई बार बोला भी है। तो मेरी जो अपनी ओपिनियन है, देखो भाई, मैं इस एज में आके मेरे को कुछ तो कम से कम मेरा माइंड सेट होगा, कुछ तो मेरे में अकल होगी ना, जो मैं चीज़ें ऑब्जर्व करती हूँ और उसके बिहाफ पर मैं रिएक्शन देती हूँ। हाँ, बात आ जाती है मेरे अदर फेलो पॉडकास्टर की। तो देखो भाई, देखा जाए तो जितने भी तीन चार पाँच जो भी हैं, मैं पर्सनली सबको नहीं जानती, लेकिन जैसे जिस बिहाफ पर वो बताते हैं तो मुझे लगता है कि मेरी, हो सकता है मैं उन सबसे बड़ी हूँ, हो सकता है भाई, मैं कंफर्म नहीं कर रही क्योंकि किसी ने भी इतना खुलकर नहीं बोला, बट हो सकता है मैं सबसे बड़ी हूँ। तो देखा जाए तो मेरी ओपिनियन और मेरे जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं उनसे बिल्कुल डिफरेंट होंगे। मेरा दुनिया को और इसको देखने का नज़रिया बिल्कुल डिफरेंट होगा, इनको समझाने का, इनके सलीके जिन चीज़ों से मैं पॉइंट ढूंढती हूँ वो सब बिल्कुल डिफरेंट होगा, क्योंकि मैं किसी को कॉपी नहीं करती। मैं व्लॉग देखती हूँ, जो चीज़ें मुझे अटपटी लगती हैं, जो मुझे रियलिटी से बिल्कुल अलग लगती है, या फिर मुझे ऐसा लगता है कि ये मुस्लिम कम्युनिटी में नहीं होता है, क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम मुझे बहुत सारी चीज़ें अंदर की पता होती हैं जो कि बाकी अदर पॉडकास्टर को शायद नहीं पता होती है, क्योंकि मैंने ऐसे सुना भी है कि बहुत सारी चीज़ें की जानकारी उनको नहीं है, तो वो लोग गूगल करते हैं या फिर अपने किसी भी फ्रेंड से या किसी सर्कल में किसी से पता करते हैं। बीइंग अ मुस्लिम मुझे बचपन से पता होती है, तो जो चीज़ें मेरे सामने इस्लामिक तौर पर भी गलत हो रही होंगी या फिर इस्लाम में ये होता है, ये अलग करके दिखाती हैं, तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू किसी से कैसे मैच हो जाएंगे। मुझे आज तक कभी किसी ने ये नहीं कहा। मेरे पॉडकास्टर जो फेलो पॉडकास्टर है ना, वो भी मुझे इस चीज़ के लिए सपोर्ट करेंगे और वो बोलेंगे कि मैं आज तक कभी किसी की कॉपी नहीं करती।
लोग कहते हैं और लोग इतनी इतनी बातें भी बनती हैं कि रेडिट पे ये है, रेडिट पे ये है। हाँ, मैं ये नहीं बोलूँगी कि मेरा रेडिट पर अकाउंट नहीं है, बिल्कुल रेडिट पर अकाउंट है, लेकिन मेरा रेडिट पर अकाउंट है और मैं वहाँ कमेंट जब करती हूँ जिस चीज़ पर मुझे ये लगता है ना कि ये चीज़ ऐसे नहीं है ऐसे है, तो वहाँ करेक्ट करने के लिए हमेशा मैं कमेंट करती हूँ, अदरवाइज़ मैं छोड़ देती हूँ। लेकिन जब तक मुझे ये लगता है ठीक है मामला चल रहा है, मुझे नहीं बोलना चाहिए, मैं बिल्कुल नहीं बोलती हूँ। और रही बात कंटेंट कॉपी करने की, तो भाई मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी अल्लाह ताला ने मुझे इतना दिमाग दिया है, तो लोग तो मेरी तारीफ़ करते हैं कि वाकई मेरे में बहुत माइंड है, तो मुझे किसी के कंटेंट कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, मैंने इतनी सारी बातें तो बता दी, लेकिन आपको मेन बात नहीं बताई। एक मोहतरमा है जो सारे पॉडकास्टरों की सारे पॉडकास्ट सुनती हैं और फिर उनको कॉपी कर लेती हैं, क्योंकि मुझे लगता है शायद उनमें खुद में ब्रेन नहीं है। इससे पहले भी मेरे कई सारे subscriber ने मुझे उनकी जो है ना स्क्रीनशॉट भेजे हैं और ये भेजा है, ये बोला है, ये लिखा भी है कि ये आपका कॉपी करती हैं, और इवन मेरे एक और फेलो पॉडकास्टर हैं उनको भी कॉपी करती हैं या फिर दोनों का कंबाइंड कर देती हैं। देखिए मैं एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, वो शायद मुझे ऐसा लगता है कि मेरे फेलो पॉडकास्टर के भी subscriber हैं और शायद मेरे भी हैं, क्योंकि वो देखते होंगे मेरे, उन्होंने मेरे सुने हैं एंड then बाद में उनकी video आई है, तभी तो उन्होंने वो कमेंट किया है वहाँ पर, ये देख करके दोनों का कंबाइंड कर दिया है। क्योंकि देखिए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल अलग होते हैं, फेलो पॉडकास्टर के अलग होते हैं, लेकिन ये जो मैडम है ना, ये क्या करती हैं, पका पकाया खाना आता है बस उसको परोस देती हैं अपने अपने तरीके से। वो अलग बात है कि किसी अलग प्लेट में परोस दिया, किसी अलग प्लेट में परोस दिया, लेकिन पका पकाया खाना परोसती हैं। मुझे उससे भी कोई दिक्कत नहीं थी भाई, ठीक है आपको समझ में नहीं आता, आप शायद नए हो, क्योंकि मैंने शुरुआत में जब मुझे किसी ने शुरू में ये भ-, भेजा था ना महीनों पहले कि ये आपको कॉपी करती हैं और ये ऐसे वही सब चीज़ें ब-, दोहरा देती हैं, तो मैंने एक या दो इनके पॉडकास्ट सुने, तो मुझे लगा कि ये कॉपी कर रही है, मैंने इग्नोर कर दिया। मैंने कहा चलो भाई जाने दो, कोई बात नहीं, उनको शायद हो सकता है वो चीज़ें समझ में नहीं आती जो कि वो खुद भी कहती समझ में आती है कि मुझ में इतना दिमाग नहीं है और मैं इतनी चीज़ें नहीं समझ पाती हूँ। कई बार खुद के पॉडकास्ट में इन्होंने ये सारी बातें बोली हैं। इवन ये दो पॉडकास्टरों के बीच में जब आपस में झगड़े चल रहे थे और कंट्रोवर्सी चल रही थी, उसमें भी इन्होंने पंगे लिए थे और पंगे लेने के बाद भी इन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू दिए और ये कहा कि क्यों किसी की कॉपी करना और ये है तो जो करते हो तो बता दिया करो, मतलब ये खुद भी कॉपी करती थी और इनके खुद के कमेंट किए हुए और उनकी खुद की बातें भी मैच नहीं होती। खुद कह रही हैं कि अब के बाद मैं किसी के नहीं देखूंगी, इसका मतलब अब तक तो आप देख रहे हो, सुन रहे हो, मुझे उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आप देखो, कॉपी करो, सब कुछ करो, लेकिन अपने दायरे में रहकर। अभी आपने जो कमेंट किया ना, मुझे उससे प्रॉब्लम है। किसी ने वहाँ पे कमेंट किया कि मैं जो है ना अलग ही टाइप की लैंग्वेज यूज़ करती हूँ, मतलब गंदी लैंग्वेज यूज़ करती हूँ और उस तरह से मैं यूज़ करती हूँ और उनको पसंद नहीं आया। किसी ने इनको कमेंट किया तो इन्होंने उस कमेंट को लाइक किया, हार्ट दिया और उसके बाद ये लिखा स्पेशली सितारा यासीन पर।
ओ हेलो मैडम, जब आप मुझे जानती नहीं हो, आप मेरा नाम भी सही से नहीं ले रहे हो, आप मुझे Shabnam gahlot कह रहे हो, मेरा नाम है Shabnam gahlot. जब आप मेरा नाम नहीं जानती हो, मेरे पॉडकास्ट सुनती नहीं हो, तुम्हें कैसे पता कि मैं सितारा यासीन पर रिएक्शन देती हूँ क्या नहीं देती हूँ? तुम्हें तो पता ही नहीं होना चाहिए कि मैं देती भी हूँ कि नहीं देती हूँ, अनटिल जब तक आप मेरे रेगुलर बेसिस पे नहीं सुनते हो, तो फिर आपको पता नहीं होना चाहिए मैं किस पर रिएक्शन देती हूँ। अपनी ही बातों में खुद फंस गए। आइंदा से ना ही मेरे पॉडकास्ट कॉपी करना। और इवन मैं आपको एक प्रूफ और देती हूँ इन मैडम की। एक इन्होंने थंबनेल लगाया था परसों, परसों इन्होंने मतलब आज, क्योंकि मैं तो ये रात को बना रही हूँ तो सुबह अपलोड होगा, इन्होंने कल यानी कि एक दिन पहले एक जो है पॉडकास्ट बनाया है। उस पॉडकास्ट में इन्होंने पुरानी फ़ोटो डाली है, यानी कि इन्होंने पुरानी फ़ोटो उठाई है क्योंकि मैंने वो कंपेयर किया था। और सही बताऊँ तो अगर रेडिटर्स ये सुन रहे होंगे तो रेडिट वालों को भी ये बात मैंने बताई है कि वहाँ पर वो बैंगलोर नहीं गई, क्योंकि रेडिटर सारे के सारे इस बात में कन्फ्यूज़न हो रहे थे कि चालू तो रेडिट पे वहाँ पर घूमने के लिए गई है बैंगलोर, और मुझे पता था कि वो बैंगलोर घूमने नहीं गई है क्योंकि ये पुरानी स्टोरी लगा रही है जानबूझकर, जैसे कि लोगों को ये भ्रम पैदा हो कि ये तो यहाँ पर है ही नहीं, ये तो काम से बैंगलोर गई हुई है। तो मैंने ये video बनाई और उसका जो ना उसी video के जो उसमें से कैप्चर करके कुछ मूवमेंट जो है उसके मैंने स्क्रीनशॉट भी लगाए थे video के बीच में, और ये दिखाने के लिए कि ये देखो उस दौरान की पिक्चर्स है। मैडम ने मेरा पूरा कॉपी कर लिया। अब आज की डेट में तुम बैंगलोर वाले व्लॉग के स्क्रीनशॉट लगा के थंबनेल बना रही हो, तो ये कॉपीड नहीं है तो क्या है? क्योंकि किसी भी पॉडकास्टर ने ये कॉपी नहीं किया हुआ है और ना ही उसने बैंगलोर का कोई नाम लिया है, ना ही कोई बैंगलोर के फ़ोटो डाले। तो पूरा तो टोटल कॉपी कर लेती हो और उसके बाद सफाई देने आ जाती हो। मुझे इस पर भी भाई कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कोई बात नहीं, आपको नहीं समझ में आता। बहुत बार मैंने ये सुना जब मुझे लोगों ने स्क्रीनशॉट भेजे और ये कहा कि आप जो है ये देखो जरा, वो आपका चैनल पे सब कॉपी करती है, आपके सारा कंटेंट कॉपी कर लेती है। तो मैंने एक दो पॉडकास्ट सुने और तब सुने थे जब मेरे दो फेलो पॉडकास्टर हैं जिनसे मेरी बातें नहीं होती है, लेकिन मुझे ये पता था कि उनके आपस में कुछ अनबन चल रही थी। उस दौरान मैडम ने बहुत मज़े लिए, वीडियोस बनाई और यहाँ तक भी कहते हुए सुना कि भाई क्यों किसी का कंटेंट कॉपी करते हो, मैं तो ऐसे करती हूँ वैसे करती हूँ, एक दो पॉडकास्ट का सुन लेती हूँ तो फिर उनको क्रेडिट दे दो, फिर उनको क्रेडिट दे दो। भाई जब तुम Shabnam gahlot नाम को जानती ही नहीं हो, फिर तुमने कैसे दावा कर दिया और तुमने कैसे बोल दिया कि मैं सितारा यासीन पर रिएक्शन देती हूँ? क्या तुम उस शबनम की बात कर रही हो जो एक और शबनम मैडम है, लेकिन उनका सरनेम गहलोत नहीं है? अगर आप गंदी लैंग्वेज की बात कर रहे हो तो प्लीज़ अपने दिमाग को खोलो और जाके चेक करो कि Shabnam gahlot का चैनल कौन सा है और शबनम रिएक्शन का चैनल कौन सा है। जो आप शबनम रिएक्शन की बात कर रहे हो वो पाकिस्तान से हैं और जो Shabnam gahlot की बात कर रहे हो वो यहाँ से है, यानी कि मैं हूँ Shabnam gahlot, यानी कि मैं हूँ मुस्लिम राजपूत। समझ में आया? इसलिए मेरा सरनेम गहलोत है। तो माइंड it, दोबारा से ना ही कॉपी करिएगा और ना ही दोबारा से इस पचड़े में मुझे मत घसीटिएगा। आप मैडम, आप क्या बात करोगी? आप ना केवल कंटेंट कॉपी करती हो, इवन आपने मेरा पूरा डिस्क्रिप्शन कॉपी किया हुआ है, क्योंकि ये डिस्क्रिप्शन जो आपने डाला हुआ है ना, ब्लॉग पोस्ट, youtube ग्रोथ, ये जितने भी टैग्स हैं ये मेरे हैं। जिसको भी मिलाने हैं ना, मेरी पुरानी ओल्डेस्ट जो वीडियोस हैं जिन पे मैं रिएक्शन देती थी या उससे पहले के भी हैं, प्लीज़ जाइए और चेक कीजिए कि एज it is इन्होंने डिस्क्रिप्शन कॉपी मारा। देखिए मैं यहाँ पे दो स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, एक मेरा है मेरी ओल्डेस्ट video का यानी कि 2023 के दिसंबर का, और एक इन मैडम का है, सेम कॉपी मारा का, क्योंकि वो कीवर्ड मैं यूज़ करती थी, क्योंकि मैंने पहले भी इनकी वीडियोस बहुत सारी अपलोड की हुई थी, तो मैं उनके उस टाइम पर शादी के टाइम पर भी मैं उनके कीवर्ड यूज़ करती थी, वो सारा टोटल मैडम ने कॉपी मार रखा है एज it is. आप खुद मैच कर कर देख सकते हैं। ये देखिए ये मेरा स्क्रीनशॉट, और अब ये देखिए ये इन मैडम का स्क्रीनशॉट। मैंने तब भी कुछ नहीं कहा। अब जब इन्होंने इस बात को उठाया है कि किसी और के बारे में बात करने की बजाय मेरे बारे में बात कर रही हैं और शबनम रिएक्शन को मैच कर रही है ये Shabnam gahlot से, मतलब मेरी कौन सी लैंग्वेज में आपको ये समझ में आया कि मैं गंदी लैंग्वेज यूज़ करती हूँ? जस्ट because मैं ये कहती हूँ कि वो चौंतीस साल की औरत है तो उसमें कोई गंदी लैंग्वेज मुझे तो नज़र नहीं आती, और मेरे किसी ने भी, कोई अगर मेरे हेटर्स भी होते हैं ना या जिनको मेरा पॉडकास्ट पसंद नहीं आता, वो भी ये नहीं कहते कि आप कैसी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हो, क्योंकि मैं ऐसी लैंग्वेज यूज़ करती नहीं हूँ। और मेरे जो बातें होती हैं वो पॉइंट टू पॉइंट होती हैं और ऑन पॉइंट होती हैं। जो मुझे लगता है जो सामाजिक तौर पर गलत है, जो मुझे लगता है इस्लामिक तौर पर गलत है, जो मुझे लगता है कि जेन्युइन नहीं है, उन्हीं पर मेरा रिएक्शन होता है, पॉडकास्ट नहीं उनके व्लॉग के तौर पर। मैं किसी का पॉडकास्ट नहीं सुनती, सबकी अलग अलग ओपिनियन है। अगर मैं कहूँ तो मेरे अलग अलग जो फेलो क्रिएटर हैं उनके सबकी अलग अलग ओपिनियन है अपनी एज के अकॉर्डिंग, और मेरी जो ओपिनियन है वो मेरे एज के अकॉर्डिंग है। तो मैडम आइंदा से ना तो कॉपी करना और ना ही मेरे साथ किसी भी पंगे में पड़ना। और ये जो आपने video में मेरा नाम लिया है ना, इसको प्लीज़ रिमूव करो, क्योंकि आप मेरा नाम भी ढंग से नहीं ले सकती, तो इसका मतलब आप मुझे ढंग से जानती नहीं है। और अगर आप मुझे ढंग से जानती नहीं है ना, तो आपको कोई राइट भी नहीं बनता है मुझसे कंपेयर करने का और मुझे मेरे बारे में बात करने का। प्लीज़ पहले ये चेक कर लीजिए कि आप कौन सी शबनम के बारे में बात कर रहे हैं। Shabnam gahlot जो है ना, वो ना ही गंदी लैंग्वेज यूज़ करती है और ना ही किसी को कॉपी करती है। कॉपी करने का काम आपका है, आप कॉपी करती हो। इनकी तो खुद की लिखावट देखो जरा कैसे, मतलब इनको स्पेलिंग तक सही से लिखना नहीं आता, इनकी स्पेलिंग कितनी मिस्टेक है। और आप अगर इनकी शुरू की वीडियोस देखेंगे ना, बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आते थे। जब इन्होंने डिस्क्रिप्शन कॉपी मार लिया मेरा टोटल सब तरह का, क्योंकि first vlog, my first vlog और youtube अर्निंग, ये सारे कीवर्ड्स मैं यूज़ करती थी, क्योंकि मैं इस पर अपने व्लॉग भी अपलोड करती थी और दूसरी वीडियोज़ भी अपलोड करती थी, तो मैं बहुत सारे कीवर्ड और बहुत सारे मैं जो हैशटैग्स है ना वो यूज़ करती थी। मैडम ने डिस्क्रिप्शन कॉपी किया तो मैडम के व्यूज़ आने शुरू हो गए। और भाई सिमिलैरिटी के लिए मैंने तो स्क्रीनशॉट भी लगाए हैं, तो आप जाइए और चेक कीजिए। और कई सारे पॉडकास्टर के तो नाम तक भी हैं इनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और आप कईयों को कॉपी करती हो, क्योंकि आपका ये काम है, आपकी खुद की बुद्धि तो चलती नहीं है, आप व्लॉग देखकर आपको कुछ समझ में आता नहीं है। अभी खुद ही कह रही हो ना, मैं एक हाउस वाइफ हूँ, मेरे घर के इतने पचड़े होते हैं, मैं बीच बीच में कई बार पोज करती हूँ, तो इसका मतलब आपका माइंड काम नहीं करता है। और इसलिए आप क्या करते हो, दूसरे पॉडकास्टर की video सुन लो और फिर उनका कॉम्बिनेशन, जैसे कि एक subscriber ने आपको कमेंट किया, डेफिनेटली वो मेरे फॉलो क्रिएटर के भी subscriber होंगे और मेरे भी होंगे, उन्होंने आपको कमेंट किया और एक नहीं, वो पर डे आपको यही कमेंट करते हैं कि आप चोरी करते हो, आप कंटेंट चुराते हो, आपका खुद का कोई कंटेंट नहीं है और आप पॉडकास्ट को रिपीट में वही दोहरा देते हो जो आप दो पॉडकास्टर का सुनती हो, यानी कि एक मैं shabnam gahlot, उन्होंने साफ-साफ नाम मेंशन किया है और आप सबके लिए मैं एक स्क्रीनशॉट भी लगा देती हूँ। ये देख लीजिए, एक ये स्क्रीनशॉट लगाया, प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए, जहां उन्होंने साफ-साफ ये बोला है कि आप इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है वो कॉपी पेस्ट कर देती हो। और अब ये वाला देखिए जरा, जहां किसी ने ये कमेंट किया है, इनको ये भी नहीं पता कि ये किसके बारे में बात कर रही है, तो आप ऐसे कैसे कह सकते हैं, हाउ डेयर यू कि आप मुझे ऐसे बोलोगे कि मेरी लैंग्वेज ऐसी है। मेरी लैंग्वेज के लिए मुझे कोई नहीं बोल सकता कि मेरी लैंग्वेज गंदी है, ना ही मैं किसी को अपशब्द यूज़ करती हूँ, ना ही किसी को मैं गाली गलौज करती हूँ, ना ही किसी को बद्दुआ देती हूँ। मैं जेन्युइन रिएक्शन देती हूँ, जेन्युइन बेसिस के तौर पर। और ये देखिए जरा स्क्रीन पर डालिए, जो मैंने कल पॉडकास्ट बनाया था और मैंने वो बेंगलोर वाले व्लॉग के जो फोटोज़ लिए थे और ये क्लियर करा था कि ये बेंगलोर नहीं गई है, ये झूठा और भ्रम पैदा करने की कोशिश कर रही है, तो मैंने उसके ऊपर बनाया था। तो मैडम ने वो बेंगलोर वाले व्लॉग से फोटोज़ लेके अपना भी थंबनेल बना दिया। ऐसे ये कैसे कोइंसिडेंस हो सकता है जब तक आप किसी का सुनो और कॉपी ना मारो। ना ही मुझे किसी पॉडकास्टर को सुनने की ज़रूरत होती है, ना ही मुझे रेडिट पर से कंटेंट उठाने की ज़रूरत होती है और ना ही मुझे किसी और की अकल की ज़रूरत होती है। अल्लाह ने मुझे खुद से इतनी सारी अकल दी है कि मैं अपनी अकल से ही अपना पॉडकास्ट बनाती हूँ। वो चले ना चले वो ऊपर वाले की बात है। अगेन इन्होंने कॉपी मारी है वो डॉक्टर सुम्बुल। मैं सबसे पहली पॉडकास्टर थी, इवन रेडिट पर भी ये बात बाद में आई है मेरे पॉडकास्ट आने के बाद, क्योंकि मैं डॉक्टर सुम्बुल को फॉलो करती हूँ, इवन मैं इंस्टाग्राम पे भी उनको फॉलो करती हूँ, तो मैं उनके व्लॉग जो है वो रेगुलर बेसिस पर देखती हूँ। तो जब मुझे पता चला कि ये मिलने के लिए गए थे तो सबसे पहला जो पॉडकास्ट था वो मेरा आया था, मैडम ने वो भी सेम कॉपी मार लिया। तो भाई अब इसको क्या कहेंगे, अब वो कहती है कि अचानक से मेरी फीड में आ गया। ओह माय गॉड, सब चीज़ इनके यहाँ अचानक से इनकी फीड में आ जाते हैं, बट ये नहीं कहेंगी कि हाँ मैंने कॉपी किया है क्योंकि मैं shabnam gahlot को सुनती हूँ और उनका कंटेंट चोरी करती हूँ। और अगर आपको इसी बात का बहुत ज़्यादा बुरा लगता है कि मैं उसकी एज के बारे में बात करती हूँ, तो मैडम आपने थंबनेल पर चौंतीस साल की बच्ची लिखा हुआ है। अगर आप सिर्फ एज के ऊपर ही जाएंगे कि मैं एज के ऊपर बात करती हूँ, पॉडकास्ट बनाते बनाते तो आप भूल जाती हो कि आपको बोलना क्या है, और आप कहती हो कि मैं किसी पॉडकास्टर को नहीं सुनती, मैं अपने मन से सारे पॉडकास्ट बनाती हूँ। और मैडम जाते जाते लास्ट में एक बात और बोलूँगी, अगर आप shabnam gahlot यानी कि मैं shabnam gahlot को जानते ही नहीं हो, मैं आपकी फीड लिस्ट में आती ही नहीं हूँ, आप मेरे पॉडकास्ट सुनते ही नहीं हो, तो आपको कैसे पता मैं गंदी लैंग्वेज यूज़ करती हूँ, स्पेशली सितारा यासीन की, जो आपने रिप्लाई किया है अपने एक subscriber को कि मैं सितारा यासीन पर रिएक्शन देती हूँ, जबकि मैं देती ही नहीं हूँ उन पे। उन पे मुश्किल से मैंने एक video बनाई होगी कंपैरिजन के तौर पर, पर हाँ आगे मेरा प्लान ज़रूर है उस पर बनाने का, क्योंकि मैंने उसके बहुत सारे व्लॉग्स देखे हैं। लेकिन अगर आप गलत हो और आप मिसअंडरस्टैंड कर रहे हो दोनों नाम में हो किसी और शबनम के साथ, तो प्लीज़ अपने नेक्स्ट video में वो बोलिएगा और आइंदा मेरा नाम बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा अपनी video में, और इस तरह की लैंग्वेज के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ये कमेंट नहीं करते तो शायद आज भी मैं आपके लिए video नहीं बनाती, क्योंकि मैं आपको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देना चाहूँगी। थैंक यू, धन्यवाद। बस मैं इसी को यहीं एंड करती हूँ। कुछ चीज़ें थी जो मुझे मेरे subscriber के साथ शेयर करनी थी, और थैंक यू उनका जिन्होंने मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी और बताया और उनको भी सीख दी।
मेरे बिहाफ पर जाकर कि आप मेरा और एक कोई फेलो क्रिएटर हैं उनके दोनों के पॉडकास्ट सुनती हैं और कॉम्बिनेशन बनाकर उसको प्रेजेंट कर देती हैं। <laughs> चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट पॉडकास्ट में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।